सबसे पहले वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें तो पहले तो मैं यह चीज क्लियर कर दू कि मेरा जो भी होगा कमेंट्स में जो भी करूँगी वो किसी को यह लेकर नहीं करूँगी कि वो मेरे बहुत क्लोज है या अक्षरा जी मेरे बहुत क्लोज है या पावन जी मेरे बहुत क्लोज है ऐसा कुछ नहीं है नामनियास तक प तो बात अगर करूँ करियर के कि वो उनका करियर खतम करना चाहते है तो मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता लेकिन आप साथ में काम भले ना कियों लेकिन जानती तो होग नहीं तो आप कितनी वार मुलाकात के होंगे कहीं फंक्शनस में या ऐसे भी नहीं यह बात मैं इसलिए बोला क्योंकि अभी बीच में हमारी एक एक्ट्रिस ने कमेंट किया था पहुन जी को लगे कि नहीं वह बहुत अच्छे हैं और हमारी फोन पर कानवर्शेसन होते रहती है तो मैंने कमेंट्स में देखा लोगों ने यह बोला कि जो अक्षरा जी के सही है तो मैं उसके अकॉर्डिंग ही बोलूं कि जोगी तो मताब न्यूट्रल रहना चाहती है आप अक्षराजी के पक्ष में है ना पावन जी पक्ष की बात नहीं केसा है पहले यह चीज़ डिसीजन ले लेते पब्लिक मैंने देखा है कि जब भी किसी का ऐसा बयान आता है तो पहले लोग डिसीजन अच्छा यह खराब बोल तो इसको गाली देना चालू कर दो तो इसलिए मैं पहले कर देना चाहती हूं कि मैं किसी के पक्ष से नहीं बोलूँगी हां मुझे लगर लगता है कि अक्षराजी गलत है तो मैं बोलूँगी कि वह गलत है अगर से लगा रही है हारोप उनसाब जब मुनाकात की कैसा बात बबार रहा है उनका आपकी साथ कैसा रिष्टा रहा है मेरे बहुत अच्छे रिलेशन से हम बहुत अच्छे दोस्त है हम मिलते चुलते रहते हैं लेकिन यह जो कॉंट्रवर्सी पहले तो मुझे समझ नहीं आता अक्षरा जी ने बोला कि मैं उनके साथ हमेशा खड़ी रहती थी उनका बैग उठाती थी और उनको उठाते थी चलो ठीक है सारी चीज़े अपने जगा पे है वो आपका प्रसनल नीजी मामला है पहले चीज़ की तो अपने घर के अंदर जो बाते चल रही हैं अपने एक् क्लीफे हैं अगर चीजे वहां पे बिगड़ रही है तो आप प्रसनली उनसे जाके मिलें उनको फोन कीजिए उनसे बात कीजिए घर की चीज ऐसे पब्लिक लिए यह सब करना मेरे हिसाब से गलत है लेकिन आप खुद एक औरत हैं आप नहीं से सकते हैं इस बात को कि जब अबृद को फिकよね उइस सो करना चाहिए और अगर केवल गलती गेर एक साइड से होती है तो जरूर मैं सहिंकरते है बिना जब तक कि ये दोनों हाथ नहीं चिपकता ना ताली नहींना क्यंको गलती दोनों तरफ से होती है तो मेरी सबसे बड़ा पॉइंट मेरा यहां पर यही है कि जब आप रिलेशन में आई क्योंकि सुरी मैं यह बात नहीं बोलना चाहिए आपने एकसेप्ट किया और मेडिया इसले में बोल रही है कि आप जब रिलेशन में आई तब तो आपने मे आप जब खुच किया तो अब भी सिक्रेट करो ना यह चीज है मेरे हिजाब से लेकिन प्रफेशनली कभी कोई कॉम्पेटिशन राज़ाई से आपका मतलब आपकी फिल्मे हो या कोई ऐसा प्रोजेक्ट हो साथ में और आपको लगा जिए नहीं नहीं मेरा कोई मैं उसके खिलाफ विल्कल भी नहीं हूँ अब मेरा बस इतना कहना है कि हम सब लोग एक इंडस्ट्री का हिस्सा है मतलब मारी इंडस्ट्री एक परिवार है परिवार का एक लड़का या एक लड़की अगर गलत करता है तो पूरा परिवार खराब होता है सब के नजर में के नजर में उस परिवार को लोग गलत बोलते हैं तो यह हमारा परिवार है अगर कोई एक गलत कर रहा तो सब को उसी नजर से देखा जाता है कलको हर जगह वही चीजे उठती है अभी आप आये हो आप यह सवाल पुछ रहे हो अभी कल को मैं किदर भी शोक ले जाओंगी तो आप यह चीजा लेदर प्लीस करों मुकदमा करो एक यार करो जो करो पर प्रस्टनल लेबल पर करो ऐसे सब के सामने करने अनुद निए वोल रहे हैं लेकिन नाम भी लड़की अगर होगी मालीजियर कल को उसके साथ कुछ खेरखानी हो या कुछ दूर्वयवार करे को तो वह भी तो इस तरह से मीडिया के सामने आगे हैं कर सकते हैं अगर आपका पहले उसका है तो आपने जो वह गलत नहीं बोलूगी बस उनका जो वह रहा है आप सब कुछ करिए आपके आपके साथ जो गलत करें लेकिन ऐसे चीछा लेदर करके अपनी इज़त के भी आप लगा रहे हो उनकी इज़त के भी वाट लगा रहे हो यह मत करो बस मेरा इतना ही कि परवन जी का जो बहुत मतलब उनके अंदर यह कि वह जहां में डॉमिनेट करते हैं हर जगह उस चीजों को मतलब फिल्म की ब क्योंडase date में परवन जी झाली है तो शों च करेंगे यह नहीं करींगे फिल्मों के डेट्स भी अक्षरा जी ही कान्फर्म करते थि कि इस्ट इंगे इवन फिल्में फिस्ट लीड अगर अक्षरा जी है तो इसको कैसे बोल सकते हैं कि पवन जी ऐसा है तो लेकिन उन्होंने यहीं बोला है कि मतलब इंडिस्ट्री के लोग को रोकते हैं कि आप अक्षरा के साथ काम नहीं करो और इंडिस्ट्री के लोग कि यह नहीं चाहते हैं कि वो यह नहीं चाहते हैं कि वो काम करें उनके साथ क्योंकि उनको एक कारियर में मतलब क्या चाहता हू तो आप क्या बोलने पर आप तरस्ट करेंगे, अगर मैं आपको बोलू कि आपने मुझे धंकी दी है, तो आप आप लोग ठरस्ट करेंगे, पिकोज मैं पुछ तो प्रूफ होना चाहिए, ना कि आपने मुझे धंकी दी है, कुछ कॉल रिकॉर्डिंग्स या ऐसा कोई कि अपने मुझे करेंगे, तो ये चीज गलत है, बस इतना ही मेरा क्याना चाहिए, कोई शो या कोई प्रोजट्ट करेंगे, बताना चाहिए, हाँ फिलाल, कल मेरा शो है देवगर में, मैं अभी जस्ट आपके इंट्रिवू के बाद निकलने वाली हूँ, कल बासुकी नात मेरा शो है, स्टेज शो तो अगर वहां से मुझे लोग देख रहे हो, तो प्लीज आप लोग सब जरूरा ये मेरे शो में, और धेसरा इंजॉइ करेंगे, हम लोग से आम तोर पर जाता है, अक्षराज जी और पवंजी की बात नहीं है, बिनिर जी है, और अमुत पली जी ह पायदेमंद होता है, पुलगता करियर के हिसाब से आर्टिस के लिए, क्या बताओ यार, मतलब भी बहुत सी चीजे ना बोलना चाहते हूं, पर नहीं बोल पाते हैं, इसलिए क्योंकि चीजों की डेप्त को कोई नहीं समझता है, बस सब काली गुलाज और गंदी बाते कमे क्या हम चाहके भी सच्चा ही नहीं बोल पाते हैं, मतलब क्या बोलों क्यों दूसरों के पचलों में अपना की हम दामन गंदा करें, यह सब चीजे हो जाती है, और यह जो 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 चल रही है, लोग कहते थे जोडिया हिट होती है, इसके लिए पब्लिक पसंद करती है, मैं तो आज की डट में सुनती हूं, जितनी फिल्में आ रही है, तो बीवेरी फ qualcुल्में आ रही है, जितनी फिल्मे आ रही है, परगे वह मतले बड़ में सद्द करते हैं, हम तो खिळ्या अज़का एल्बमे बेर प्लॉप है, हम तो उसे इस्पेक्ट भी नहीं करते है, वह तो हम कैसे बोल सकते हैं कि जोड़िया हीट है और जोड़ियों के वज़े से ही इंडस्ट्री चल रही है अगर गलत अनभव रहा है तो आप ने कभी आवाज उठाई उसके खिलाब कुछ चीजे एसी होती है कि हम चाहके भी नहीं बोल पाते हैं हम चाहते हैं बोलना पर नहीं बोल पाते हैं और हमारी इंडस्ट्री की बेसिकली जहां तक बात करो तो हमारी इंडस्ट्री मुझे जहां तक लगता है कि सबसे गंदी और सबसे कच्रा इंडस्ट्री है तो वेरी फ्रैंक्ली बोल रही हो मैं इसलिए विवाद वहां भी होते पूरी मिडिया जान जाते हैं यह घलत है यह जना चाहुआ कि आगे चलके अपलड़की है, करियर बना लिये हैं, शादी भी करेंगे, इस किसम के इंसान से रिष्टा जो रहेंगे? इंडस्ट्री के किसी इंसान से? मैंने पहले इंटर्वी में बोलाता है कि मैं अपने घर के मर्जी के साथ ही करूगी, मेरी फैमिली वाले जिससे चाहेंगे, मैं उससे से शादी करूगी, इंडस्ट्री का तो बिल्कुल भी ने चाहिए मुझे, और इवन अगर इंडस्ट्री का हो, तो मेरी तरह फ्रैंक हो, जो भी चीजे एकदम फ्रैंकली बोले कि हां यह है तो यह है, मतलब जो इसे घुसरडपती लोग है ना, इंडस्ट्री में उस टैप के लोग नहीं चाहिए मुझे, पर भी क्या क्यों है ऐसा बोलने की इंडस्ट्री के किसी इंसां से अफ्टादी करते ही तो आपको जाद किसी के साथ कर्वाट मार दे अभी पता चला इसके साथ कल उसके साथ परसू उसके साथ तो पोई ग्यारंटी नहीं होती यहां के लोगों की तो ऐसे मौन में आप सश्टेन कैसे मतला आप कैसे तने साल तक काम कर ली है आप खुद बोल प्रेंकली बात करते हूं शाद हो सक करता है इसके लिए मुझे भी कमेंट्स में गालिया सुनने को मिले या हो सकता जो चीज़ लोग मेरी बात को समझे तारीव भी करें मैंने आज तो किसे के साथ काम नहीं किया ना परवन जी के साथ ना दिनेश जी के साथ ना खिसारी जी के साथ किसे के साथ क्यों सब अपन जाए एक जाए हिट फ्लॉप ए मुझे मतलब नहीं है तो जब आलेडी ऐसे गुछ बना हुआ तो गुसने का जाग ही नहीं है और हम कोशिश भी नहीं करते हैं आपने अलबम से बहुत खुछ है अपने स्टेज परोड़ाम से बहुत खुछ है उंको नहीं चाहिए यह सब छ है तो यह भी बॉला ना कि आप बोलिये लेकिन ऐसे मीडिया के सामने आकरके अपनी रेपोटेशन के बाट लगाओ दूसरे के रेपोटेशन के वाट लगाओ यह गलत है तब गलत है आज आज उनका एक और मैंने सुना था एक लाइन की मेरी पपलिक मुझे बहुत प्यार तो उनका पहला गाना भी पवन जी ने ही उनसे अल्बम में गवाया था राइट सैथ बोलम का गाना था पवन सिंह के गाना बजा के में भी यह था मुझे याद नहीं है शायद तो जिस इनसान ने आपको गाई की सिखाई है जिसके चलते आप आप आज अल्बम्स कर रहे हो मैं बोल जाओन का था पैसरे कॉल करो लेकिन आप पर एच्छिड कर अर्टिस का मैंने को इंछने बूटेति अचरीए खरू था जो यह जो यह सब जो मौल है, इस चीज के लागे क्या कहना चाहेंगे? कि और बजट भी कम होता है, यह सब पढ़ी पर करें? आज बल्श पांव कम हमारे जो दोग फिलमें सब्सक्रण का लेका बांटाउगे? तो बजगे हमारे पस B Great की फिल्में, एक रेट की फिल्मो की रिकवरी ओल्मुस्ट जितना खर्चा होता होता, उतना मेभी हो जाता हो गा रिकवरी, और जो B Great की फिल्में बनती होती है, तो जब रिकवरी नहीं होगी, तो प्रोडूसर या डिरेक्टर कहां से पैसे देगा नहीं घर से तो देगा नहीं जाहर सी बात है और एक और बात बोलना चाहूंगी अपने तरब से जब भी कोई लड़की आवाज उठाती है किसी के खिलाफ पिछली बार भी जो सीन हुआ था कि किसारी जी का और प्रियंका जी का जो भी विवाद था मुझे नहीं पता क्या था उसके बाद भी देखे कौन कहां है और वहीं के वहीं स्थिर है और जिसने आवाज उठाया वो कहां पहुंच कही है तो यहां हमारे इनस्ट्री में यही प्राबलम है कि अगर तुमने सच बो प्राइब कर लिए तो वह रिटन मिल का आपको जो आपने मेंन एक्ने सालों से आथिक तौर पर या जो आप पहचान चाती थी ओतना संतुष्ट है पर दो एपने पहचान से बहुत कुछ हूँ मेरी इतनी पब्लिक मेरे पास है जो मेरे लिए हमेसा खड़ी रहती है और मै अपने एल्बम से अपने स्टेज शो से बहुत संतुष्टूू। कर्यां क्योंकि मैं छुटी अव्ये मैं इस ज्टनाव मां में साइड बढाए जया कैनी पिंडरी से पिल्में टॉक स מאatz लिम है और अधि चाहए वहिंद में जानके स्टारों खिल्मा चाया है? मैं मुझे जितना मिला है इंड़्यो एसमें बहुत खुश हुए हुछ झाल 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 झाल